लोगों की तरफ से एक बहुत बड़ा सीरियस एलिगेशन है कि जो सूबाई इलेक्शन कमीशन है वो एक ख़ास सियासी जमात को सपोर्ट कर रहा है जिसका नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो पहले ही लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने के दावे कर रही है। आप लोग कह रहे हैं कि सूबाई इलेक्शन कमीशन उनको सपोर्ट कर रहा है, फिर लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन की आपने बात की, तो हर पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने के उनके ज़ाहिर ख़तरात भी हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। तो ऐसे में अगर इलेक्शन मुतनाज़ पहले ही हो गए हैं, होने से पहले, तो ऐसे इलेक्शन को मानेगा कौन? क्या आप लोग मानेंगे?
देखिए, एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर प्रोविंशियल की सिर्फ हम mqm बात नहीं कर रही है, pmln बात कर रही है, जेयूआई बात कर रही है, जीडीए बात कर रही है, पीर पगारा साहब की पार्टी जो है वो बात कर रही है, एएनपी बात कर रही है। सबको पता है कि यहाँ पीपल्स पार्टी के अलावा सारी पार्टियाँ, छोटी बड़ी जितनी पार्टियाँ सब जो है वो उन पर एतराज़ कर रही हैं यहाँ पर। तो ये सिर्फ हमारी बात नहीं, नंबर वन। नंबर टू ये कि जो peoples party level playing field की बात कर रही है, वो उनको ये शायद ये गुमान था कि उनको उनकी कोई फैसिलिटेशन होगी पंजाब में और बलूचिस्तान में, वो फैसिलिटेशन नहीं हो रही।
मतलब कि लाडले नहीं बन पा रहे वो।
वो पहले ख़ुद को वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी के जी जी वो लाडले नहीं बन पा रहे, दूसरों को लाडले का, का ताना देते थे, सेलेक्टेड का ताना देते थे। अब वो ख़ुद जो है वो पेश कर रहे हैं अपने आप को कि भाई कोई बूढ़ा हो गया है, मैं जवान हूँ, मुझे जो है वो वज़ीर आज़म बनाया जाए। अब ये वो दरख्वास्त वो कोई आवाम से नहीं कर रहे, वो आवाम के वोटों के लिए ये वाली बात नहीं कर रहे, वो तो किसी को सेलेक्टर्स को ही कह रहे हैं ना कि मुझे सेलेक्ट कर लें। तो ये मुझे मुझे हैरत है कि इतनी लोगों को ताना देने देने के बाद आप ख़ुद को इस तरह से ओपनली पेश कर रहे हैं, तो फिर इलेक्शन की तो लगता है कि आपको आपको भी अंदाज़ा है कि आप इलेक्शन जीत नहीं पाएंगे और आप जीत नहीं सकते, इलेक्शन जीत कर आप वज़ीर आज़म नहीं बन सकते, आपको सेलेक्ट ही किया जाए तो वज़ीर आज़म बन सकते। देखिए, पीपल्स पार्टी बहुत अदब अदब के साथ कहना चाहता हूँ कि bilawalbhutto Zardari साहब के पास या या जरदारी साहब के पास, आसिफ अली जरदारी साहब के पास, वो जाकर लाहौर में खड़े होकर ये नहीं कह सकते अपने पंद्रह सालों से जहाँ पर सूबे सिंध में हुक्मरानी रही है उनकी, कि वो लाहौर को कराची जैसा बना देंगे। कराची में आज पंद्रह सालों की हुक्मरानी के बाद कराची दुनिया की चार बदतरीन इंसानों के रहने की जगह बन गई है, जहाँ पर दुनिया चांद पर जा रही है तो हमारे शहर में हर दूसरे दिन बच्चे जो है वो गटर में गिर कर मर रहे हैं। हम गटर का ढक्कन नहीं लगा सके आज तक, पानी आता नहीं है, सीवरेज का पानी घर से बाहर जाता नहीं, पीने का पानी आता नहीं है, तबाही बर्बादी है। तो वो लाहौर में खड़े होकर ये नहीं कह सकते जहाँ पे कि सिंध में मेरी पंद्रह सालों से हुक्मरानी है तो मैं लाहौर को कराची जैसा बना दूंगा, लोग कानों को हाथ लगाएंगे, वो ये कि नहीं कह सकते।
आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में तो ये बात कर रहे हैं कि वो ladla बनना चाहते हैं, ये सेलेक्टर्स को आवाज़ दे रहे हैं, लेकिन हकीकत में जिनके साथ लाडले वाला ट्रीटमेंट हो रहा है, आ, जो तासुर एक दिया जा रहा है, जो मुस्लिम लीग नून अब तासुर मिटाने की कोशिश भी कर रही है, जिस पार्टी के साथ आप लोगों ने इत्तेहाद की, उनके बारे में क्या ख्याल है? अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाडले की दौड़ में शामिल होना चाहती है, लेकिन जिनके साथ लाडले वाला सुलूक हो रहा है उसके बारे में क्या ख्याल है आप लोगों का?
देखिए, ladla बनने के लिए कुछ पल्ले होना भी चाहिए ना। आ, आप जो है वो बग़ैर कुछ कुछ नहीं हो और फेक ladla नहीं बना सकते आप, ठीक है, किसी को भी। आपके पास कोई ग्राउंड पे कुछ आपकी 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 झोली में कुछ होना भी चाहिए।
हम्म।
इस वक्त पाकिस्तान की तीन बड़ी पार्टियां हैं, पीटीआई है, पीपल्स पार्टी है, पीएमएलएन है, ठीक है। और हमारे मुल्क की डायनामिक्स ये है कि जो पंजाब जीतता है उसके पास चांसेस होते हैं कि वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की दौड़ में सर फहरिस्त हो, सर फहरिस्त, ठीक है, चूँकि सीटें वहाँ ज़्यादा हैं।
बिल्कुल। हम्म।
अब पंजाब को का पोस्टमार्टम कर लेते हैं, पीपल्स पार्टी पंजाब में नहीं नज़र आ रही, पीटीआई के साथ जो मामलात और हालात हैं पीटीआई पंजाब में ऑर्गेनाइजेशनली तौर पर नहीं नज़र आ रही।
हम्म।
आज अगर लीडरशिप से लेकर ग्रास रूट लेवल पे स्ट्राइव करके, कोशिश करके, मेहनत करके अगर कोई पार्टी मौजूद है इन तीनों पार्टीज़ में, तो पंजाब में nawaz sharif साहब के आने के बाद पी पीएमएलएन है और वो नज़र आ रही है। तो देखिए, जो 2018 में उनके साथ हुआ है कोर्ट्स की तरफ से और उस वक्त के इदारों के लोगों की तरफ से और तमाम चीज़ों की तरफ से, उन्होंने उस वक्त भी जो है वो मैं समझता हूँ कि उन्होंने अपने आप को मौजूद रखा। पंजाब की उस वक्त भी 2018 में पीएमएलएन बड़ी पार्टी थी और फिर उन्होंने उस पूरे दौर में अपने जेलों में भी गए, चीज़ें की, तो उन्होंने एक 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 आ, एक बहुत नशेब व फराज से गुजर कर वो इस जगह पे आए हैं।
हम्म।
तो अगर आज ladle बन रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि उनको घर से निकाल कर ladla बना दिया गया, उनके खिलाफ कोर्ट केसेस बनाए गए।
हम्म।
मैं ऐसा लग रहा हूँ कि मैं कोई उनकी कोई हिमायत या मैं उनका वर्कर नहीं हूँ, बट
लाड तो इसका मतलब ये हुआ ladle बनने के लिए कोर्ट केसेस होना ज़रूरी होता है, जेलों में जाना ज़रूरी होता है।
नहीं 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 ऐसा
2018 दो, 2018 के जो स्क्रिप्ट वही है, किरदार बदल गए हैं। आज वही कुछ imran khan के साथ फिर हो रहा है, कल को फिर imran khan ladla दोबारा बन जाएगा।
नहीं बन सकता है ना। देखिए, नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, मैंने ये बात नहीं की, मैंने जो बात की, मैंने कहा कि आपके पास कोई अपना भी जो है वो आपके पल्ले में कुछ होना चाहिए, आपकी कोई पॉपुलैरिटी होनी चाहिए, आपकी ग्राउंड पर इनग्रेस होनी चाहिए, आपकी ग्राउंड पर आपका मैंडेट वोट बैंक होना चाहिए, जब जाकर आप ladle भी बन सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि ग्राउंड पे आपका कुछ भी नहीं है और आपको कोई जो है वो ladla बना ले।
हम्म अगर अगर हर कोई ladle की दौड़ में शामिल हो रहा है या होना चाहता है, कोई एक कोई ऐसी पार्टी है जो ऑर्गेनिकली आगे बढ़ना चाहती हो, ऑर्गेनिकली आगे आना चाहती हो?
मेरा ये तजज़िया है। हम है ना, आ, हमारे अलावा हमारी चालीस साल की हिस्ट्री उठाएं तो हम जो है वो कोशिश कर रहे हैं, आज भी और ऑर्गेनिकली कोशिश कर रहे हैं। और हम तो नहीं कि, कि, किसी को शिकवा कर रहे कि भाई किसी को ना बनाओ हमें बना दो, और कि हम तो अपनी सीवी लेकर नहीं घूम रहे, जलसे कर रहे हैं, जुलूस कर रहे हैं, जा रहे हैं लोगों के पास। हमने एक एक, एक मर्जर किया आपस में, मिल गए, आप खुद बैठकर फैसले कर रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं।
हम्म।
ग्राउंड पे हमारी लेगेसी है काम की आखिरी। यहाँ पर पीपल्स पार्टी के को हम कोई खुदा न खास्ता उनको पर्सनल तनकीद नहीं करते, हम तो उनके कामों की तनकीद करते हैं, चूँकि उनकी हुक्मरानी रही है तो पंद्रह सालों में उन्हीं के ऊपर बात की जाएगी। तो ये सब कुछ ऑर्गेनिकली अगर कोई पार्टी चल रही है, फिर हम अभी आईनी तरमीम का एक मुसवदा लेकर आए हैं जो कि प्योरली पाकिस्तान के मसाइल और उस पाकिस्तान के लोगों के इश्यूज़ के ऊपर बिल्कुल जिसे कहते हैं कि वो आब हयात है, आब हयात, इसको पाकिस्तान को पीना पड़ेगा, पाकिस्तान को अगर बचना और आगे चलना है तो।
हम्म। सही सही।
तो ये ऑर्गेनिकली काम हो रहा है ना शाज़िया। हम तो ये ये किसी को जाकर ये फरियाद नहीं कर रहे कि फ़लाँ पार्टी को बंद कर दो, फ़लाँ को ख़त्म कर दो और हमें ladla बना लो। मसला ही हमारे मुल्क का ये है कि अनफॉर्चुनेटली जो बड़ी पार्टियां हैं, अब imran khan साहब हों या कोई और हो, उनको इस्टेब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट पे प्रॉब्लम नहीं है। वो कहते हैं कि इन्वॉल्व हों लेकिन हमारे लिए हों।
हम्म।
वो वो कहते हैं कि भाई ladla बनाएं लेकिन हमें बनाएं। उनको प्रॉब्लम उस वक्त है कि वो किसी और को बना रहे हैं। कोई भी ये नहीं कह रहा कि भाई इस्टेब्लिशमेंट की की इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए। वो कह रहे हैं इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए, हमारे लिए होनी चाहिए, इनका ये है।
सही।
तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इनकी बातों में, इनकी इन लोगों की बातों में असर नहीं है। फिर
अच्छा, mqm के साथ हमेशा ये होता रहा है कि हुकूमतों में आने के बाद जिस पार्टी से भी आपका इत्तेहाद हो, पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, आप लोगों के मुआहदे होते हैं हुकूमतों में जाने से पहले, हुकूमतों में जाने के बाद भी। लेकिन हमेशा जब हुकूमतें ख़त्म होने वाली होती हैं, आप लोगों के शिकायत भी सामने आती हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आते हैं, नाराज़गियाँ भी होती हैं, फिर आप लोग असम्बलियों से निकलने की भी, कैबिनेट से निकल, काबीना से निकलने की भी बात करते हैं। अब आप लोगों का मुतालबा तो बड़ा ज़बरदस्त है, अठारहवीं आइनी तरमीम में जो सूबाई खुद मुख्तारी है, आप बिल्कुल ज़बरदस्त बात कर रहे हैं कि ये इख्तियारात नीचे तक जाने चाहिए। लेकिन मेरा सवाल ये है कि आइन में तो पहले ही ये चीज़ मौजूद है, अगर मैं गलत नहीं हूँ 140 ए में बल्दियात को पहले ही बल्दियाती इदारों को राइट्स दिए गए हैं, कहा गया है कि निचली सतह तक ये सब कुछ मुंतकिल होना चाहिए। अब आप लोग जिन आइनी तरमीम की बात कर रहे हैं, पहली आइनी जो हमारा आइन है उस पर अमल नहीं हो रहा, आप लोग तरमीम करवा लेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा Mustafa Kamal साहब?
सुन लीजिए, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, इंपॉर्टेंट बात है इसलिए थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिएगा।
जी।
आपने 148 का जिक्र किया, उसमें सिर्फ चार लाइनें लिखी हुई हैं कि political, administrative and financial power will be delegated to the elected local government, that's it. इन चार लाइनों को आपने जब छोड़ दिया है वजीर आला के ऊपर कि वो तशरी करे, तो वो क्या करता है, वो अपनी मर्जी।